टनल का जवाब नहीं है, ये निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। यहाँ पर कई और चीज़ें हम आपको बताना चाहेंगे। इस ट्रेन की अगर हम बात करते हैं तो यह हम कह सकते हैं कि हावड़ा नदी के नीचे से होकर यह ट्रेन गुजरेगी और उसकी पूरी मार्किंग की गई है। जहाँ से यह हावड़ा नदी के नीचे पहुँचती है वहाँ पर हम कह सकते हैं एक अलग तरीके का रंग दिया गया है और वहाँ आपको जब आप इस ट्रेन के अंदर आएंगे तो महसूस होगा कि आप नदी के नीचे से जा रहे हैं। जब हावड़ा की हावड़ा की बात करें, हावड़ा मैदान के लिए यह ट्रेन जा रही है तो हुगली नदी के नीचे से होकर हम गुजरेंगे। और यहाँ एक और चीज़ हम बता दें कि इसमें अग्निशमन के भी पर्याप्त इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि आसपास का जो इलाका है, जो पास की टनल है, उसको भी जोड़ा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एस्केप रूट भी दिए गए हैं। साथ ही साथ इस टनल की एक और खासियत है, जगह जगह पर अंदर की अगर हम बात करते हैं तो सीसीटीवी भी लगाई गई है, यानी पूरी की पूरी टनल पे लगातार नज़र रखी जाती है। और यहाँ देखिए यह बल खाती हुई जो पूरी की पूरी ट्रैक है वो हम आपको दिखा रहे हैं। और यह जो खास काम है, अगर हम इसकी बात करें तो इसमें लंबा वक्त लगा है। अब जो सामने आपको नजर आ रहा है, हम कह सकते हैं कि नीले रंग का दृश्य आपके सामने नजर आ रहा है और यहीं से हम कह सकते हैं कि हुगली नदी के नीचे हम पहुंच चुके हैं। यह हुगली नदी के नीचे का दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं और नीचे आप हैं और नदी को महसूस कर सकें, इसलिए Railway ने यहाँ पर एक खास रंग दिया है। और यहाँ पास में अगर आप देखें तो हम कह सकते हैं कि एक अलग तरीके के डिज़ाइन भी दिए गए हैं, जो कहीं ना कहीं इस वीडियो में आपको नज़र नहीं आ रहे होंगे, लेकिन जो लोग खिड़की पर बैठे होंगे वहाँ पर हम कह सकते हैं तमाम जीव जंतु भी नज़र आएंगे, जो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि जलीय जंतु हैं। और यहाँ पर अब हम हुगली नदी से आगे आ चुके हैं और सीधा सीधा अगला स्टेशन यहाँ पर आने जा रहा है। जब यह स्टेशन बन रहा था तब भी हमने आपको दिखाया था और आज हम 40 साल पूरे होने पर भी आपको दिखा रहे हैं। तो यह जगह अपने आप में खास हो जाती है। हावड़ा स्टेशन आ चुके हैं, यहाँ हावड़ा स्टेशन हम पहुँच चुके हैं। और यहाँ एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, हावड़ा मैदान यह स्टेशन है और यह स्टेशन कहा जा सकता है कि देश का सबसे ज़्यादा गहराई पर मौजूद स्टेशन है। और यह निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि Kolkata Metro कहीं ना कहीं कोलकाता के लोगों के लिए ज़रूरत बन चुकी है। इसकी जो ट्रैक है इसको और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा। आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो इसकी राइडरशिप भी बड़ी तेज़ी से बढ़ेगी।